हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है D R K T V पर। मैं हूं आपका दोस्त dr.Kanhaiya, Bikaner, Rajsthan से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के साथ में जो cognitive behavioural therapy है, सी बी टी है, उसका पार्ट सेकंड है वो आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूं। पार्ट फर्स्ट है वो मैंने आप सभी के साथ शेयर किया, आपने उसे देखा, उसे समझा और खूब सारे कमेंट्स किए, आपने उसे बहुत ज़्यादा पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये पार्ट टू है जिसमें मैं सी बी टी के कुछ एग्जाम्पल्स के साथ में कि आप अपने स्तर पर घर पर सी बी टी की प्रैक्टिस कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर सी बी टी को कैसे यूज़ कर सकते हैं और इसके प्रति आपकी जो इंसाइट बढ़े सी बी टी को लेके, इसी से जुड़ा हुआ ये सेकंड पार्ट है। ये सेकंड वीडियो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों, अब तक यदि आपने मेरे YouTube channel D R K T V को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, चलिए हम बात करते हैं सी बी टी के नेक्स्ट पार्ट के बारे में। दोस्तों, हम पहले पार्ट से ये समझ चुके हैं कि सी बी टी के अंदर जो कॉग्निटिव मॉडल होता है उसके अंदर क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं, उसके अंदर सिचुएशन होती है, परिस्थिति होती है, उस सिचुएशन से हमारे अंदर थॉट प्रोसेस पैदा होता है, बिलीफ पैदा होते हैं, थॉट्स जनरेट होते हैं और उस थॉट प्रोसेस के कारण कुछ ना कुछ फीलिंग्स आती है और उन फीलिंग्स के अकॉर्डिंग बिहेवियर होता है, व्यवहार होता है। ये बेसिक एलिमेंट्स और ये जो बिहेवियर है, ये व्यवहार है, ये नई सिचुएशन पैदा कर देता है, नई परिस्थिति पैदा कर देता है। इस तरह से ये कंटिन्यूअस इंटरेक्शन चलता रहता है। तो दोस्तों, सी बी टी के ये बेसिक एलिमेंट्स हमें बहुत अच्छे से पता चल चुके हैं, फर्स्ट पार्ट में हमें समझ में आ चुका है। दोस्तों, हमारे आसपास जितने भी लोग होते हैं वो एक परिस्थिति के अंदर अलग अलग तरह से सोचते हैं। सारे व्यक्ति एक सिचुएशन को लेके एक समान नहीं सोचते, सब लोगों की जो थॉट्स है वो अलग अलग होती है। चलिए मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाता हूं कि एक ही परिस्थिति में अलग अलग लोग हैं वो किस तरह से अलग अलग सोचते हैं। जैसे मान लो कि हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक सिचुएशन यहां पर लेते हैं कि आपका कोई निजी व्यक्ति, आपका कोई खास रिश्तेदार, आपका कोई क्लोज व्यक्ति मान लो आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा, आपके साथ खराब व्यवहार कर रहा है। ये एक सिचुएशन है। अब देखिए कि अलग अलग लोगों के दिमाग में किस तरह से अलग अलग थॉट्स आते हैं और उन थॉट्स से किस तरह की फीलिंग्स आती है। मान लो जो पहला व्यक्ति है उसके दिमाग में कुछ इस तरह का थॉट पैदा हो रहा है कि आ, उसने मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, उसने जानबूझकर मुझे जलील करने के लिए, मुझे नीचा दिखाने के लिए मेरे साथ वो इस तरह का व्यवहार कर रहा है। तो दोस्तों, जब इस तरह का थॉट उसके दिमाग में आ रहा है तो उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है, बहुत ज्यादा एंगर की फीलिंग्स उसके अंदर आ रही है। तो दोस्तों, सिचुएशन ये सिचुएशन के बाद दिमाग में थॉट इस तरह से और उसके बाद उसको फीलिंग्स गुस्से वाली आ रही है। दूसरा व्यक्ति इस चीज के बारे में, इस सिचुएशन के बारे में उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट्स आते हैं कि आ, मेरा जो खास व्यक्ति है वो मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा क्योंकि वो मुझे पसंद नहीं करता, वो मुझसे प्यार नहीं करता, आ, मैं दिखने में शायद अच्छा नहीं हूँ, आ, मेरे अंदर कोई खास क्वालिटीज़ नहीं है, कुछ अच्छी स्किल्स नहीं है जो मैं उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर जब इस तरह के थॉट्स फीलिंग आते हैं, इनकम्पिटेंट के जब थॉट उसके दिमाग में आ रहे हैं, तो उसको जो फीलिंग है वो डिप्रेस्ड फीलिंग आती है। दोस्तों सिचुएशन सेम है, एक ही सिचुएशन में एक व्यक्ति के दिमाग में जिस तरह के थॉट आ रहे हैं उसको वहीं गुस्सा फील हो रहा है, दूसरे व्यक्ति को डिप्रेशन सा फील हो रहा है। तीसरा व्यक्ति सेम सिचुएशन में उसमें इस इस तरह के उसके दिमाग में थॉट्स आते हैं कि वो मुझे पसंद नहीं करता इसलिए उसने मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, शायद वो मुझसे ज्यादा किसी और को ज्यादा पसंद करता है। जब उसके दिमाग में इस तरह के थॉट्स आते हैं तो उसको बहुत ज्यादा जेलेसी फील होती है, बहुत ज्यादा जलन वो महसूस करता है, फीलिंग्स उसकी जेलेसी वाली आती है। चौथा व्यक्ति है, उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट्स आते हैं कि आ, उसने मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, मैं इस तरह का व्यवहार डिजर्व नहीं करता, मैं जहां पे भी जाता हूं लोग मेरे साथ बहुत अच्छे से पेश आते हैं, बहुत अच्छे से व्यवहार करते हैं और उसने मेरे साथ ये व्यवहार है वो खराब व्यवहार अच्छा नहीं किया। तो वहां पर इस तरह के थॉट से उसको जो फीलिंग्स आ रही है वो हर्टेड की फीलिंग आ रही है, उसको यूं लग रहा है कि उसको यहाँ पे अपमानित कर दिया गया, तो उसके अंदर फीलिंग्स अपमानित वाली आ रही है, वो यहाँ पर हर्टेड फील कर रहा है। पांचवा व्यक्ति है, उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट्स आ रहे हैं इसी सेम सिचुएशन में, जब कोई दूसरा उसके साथ, जो निजी व्यक्ति उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा, उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट्स आ रहे हैं कि आ, शायद मुझसे कोई गलती हो गई है जिसकी वजह से वो नाराज हो गया और वो मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा, तो उसकी जो फीलिंग्स आ रही है वो गिल्ट वाली फीलिंग्स आ रही है, उसे पश्चाताप हो रहा है अपने व्यवहार को लेके। छठा जो व्यक्ति, उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट्स आते हैं कि आ, शायद अब उसे मेरा साथ अच्छा नहीं लगता इसलिए वो मेरे साथ खराब व्यवहार कर रहा है, उसको मेरी कंपनी अच्छी नहीं लगती, शायद अब मैं इतना एंजॉइंग नहीं रहा इसलिए वो मेरे साथ इस तरह का व्यवहार कर रहा है। तो उसको जो फीलिंग आ रही है वो एंजाइटी की फीलिंग आ रही है, अपने फ्यूचर को जो दोनों का रिलेशनशिप है उसको लेके इनसिक्योरिटी की फीलिंग आ रही है, अनसर्टेनिटी की फीलिंग आ रही है, जिसको लेके उसको बहुत ज़्यादा घबराहट सी होने लग जाती है। जो सातवां जो व्यक्ति है उसके मन में कुछ इस तरह के थॉट्स आते हैं कि अच्छा है वो मेरे साथ इस तरह का व्यवहार कर रहा है, अगली बार जब वो आ, मेरे व्यवहार को लेके मुझे शिकायत करेगा तब मैं उसे उसके व्यवहार के बारे में बताऊंगा कि तुमने मेरे साथ कितना खराब व्यवहार किया था। और इस तरह से जो रिवेंज वाली जो फीलिंग है उसको यहाँ पे हैप्पीनेस से फील हो रही है, तो यहाँ पे फीलिंग हैप्पीनेस की आ रही है। जो आठवां व्यक्ति है उसके मन में इस चीज को लेके इस तरह का सेम सिचुएशन में उसके दिमाग में इस तरह का थॉट आता है कि मैं उसके इस व्यवहार को लेके प्रिपेयर नहीं था, तो यहाँ पे वो एनॉयड या नाराज फील करता है। एक नवा व्यक्ति जो वहां पे है उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट्स आते हैं कि आ, मैंने उससे इस तरह का व्यवहार एक्सपेक्ट नहीं किया। अगर इस तरह का थॉट आता है, मैं चाहता था कि वो कुछ और अच्छा व्यवहार करे, तो वो यहाँ पे डिसअपॉइंटेड सा फील कर रहा है। और एक दसवां व्यक्ति, उसके दिमाग में कुछ इस तरह के थॉट आ रहे हैं कि शायद मेरी किसी गलती या मेरी किसी कमी के बारे में उसको पता चल गया है जिसके कारण वो मुझसे खराब व्यवहार कर रहा है, और उसके अंदर जो फीलिंग्स आ रही है, इस थॉट की वजह से जो फीलिंग्स आ रही है वो शर्मिंदगी वाली फीलिंग्स आ रही है।
अशेम्ड वाली फीलिंग्स आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर दस लोग हैं, दस लोगों के दिमाग में एक ही सिचुएशन को लेके अलग अलग तरह के थॉट्स आ रहे हैं। जब उनके थॉट्स अलग अलग हैं तो उनको जो फील हो रहा है वो फीलिंग्स भी अलग अलग तरह की है। दोस्तों सिचुएशन एक ही थी कि आपका जो निजी व्यक्ति है, आपका जो क्लोज व्यक्ति है, वो आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा, और इस सिचुएशन के कारण जो अलग अलग लोग हैं उनके अंदर अलग अलग तरह के थॉट्स आ रहे हैं और उनके अंदर फीलिंग्स भी अलग अलग तरह की आ रही है। एक के अंदर जहां गुस्सा आ रहा है, दूसरे को जहां डिप्रेशन फील हो रहा है, तीसरे को जहां जेलेसी फील हो रही है, चौथे को यहाँ पे शर्मिंदगी फील हो रही है या फिर वो हर्टेड फील कर रहा है, पांचवा जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा उसको जो एंजाइटी फील हो रही है, एक जना है वो इसी सिचुएशन के अंदर गिल्ट फील कर रहा है, एक जना इसी के अंदर हैप्पी हो रहा है, एक जना एनॉयड फील कर रहा है और एक जना जो है वो डिसअपॉइंटेड फील कर रहा है। तो दोस्तों सेम सिचुएशन, थॉट्स अलग अलग तो फीलिंग्स भी अलग अलग। तो दोस्तों यहाँ पर हम ये समझ गए हैं अच्छे से कि जो सिचुएशन होती है, जो परिस्थिति होती है, वो हमारे दिमाग के अंदर थॉट्स पैदा करती है और उन थॉट्स से हमें कुछ ना कुछ फील होता है, फीलिंग्स आती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सीबीटी होती है, सीबीटी के अंदर सीबीटी का जो फॉर्म होता है उसके अंदर ए, बी, सी, डी और ई होते हैं। ये कॉलम्स बने होते हैं। इन कॉलम्स का क्या मतलब है, यहाँ पे ए, बी और सी तो हमें यहाँ से बहुत इजीली समझ में आ जाता है कि ए बी सी क्या है। ए का मतलब एक्टिवेटिंग इवेंट, एक ऐसी परिस्थिति जो हमारे दिमाग के अंदर थॉट्स को एक्टिवेट करती है। तो जैसे यहां पर हमने एक सिचुएशन लिया तो यहां पर सिचुएशन जो है वो ए है, यहां पर एक्टिवेटिंग इवेंट है। अब अपन बात करते हैं बी के ऊपर। बी का मतलब है जो उस व्यक्ति के belief system कैसा है, उस व्यक्ति का बिलीफ कैसा है। तो बिलीफ किसके बारे में, वो अपने बारे में क्या सोचता है, वो सोसाइटी के बारे में क्या सोचता है, वो पूरी दुनिया के बारे में क्या सोचता है और पर्टिकुलर उस इवेंट से रिलेटेड उसके थॉट्स कैसे हैं। तो यहां पर यह है बी वाला पार्ट। सी का मतलब है यहां पर कॉन्सिक्वेंसेस, मतलब जो थॉट्स जो चल रहे हैं उसके दिमाग में, जो बिलीफ सिस्टम है उसका, उस बिलीफ सिस्टम की वजह से उसको किस तरह के कॉन्सिक्वेंसेस वो फील हो रहा है। जैसे उसका इमोशंस कैसे आ रहे हैं, उसका बिहेवियर कैसा होगा और उस इमोशन से जुड़ा हुआ पर्टिकुलर कोई फिजिकल सिम्टम्स वो जो फील करता है वो कैसा है। जैसे अलग अलग लोग अलग अलग तरह के सिम्टम्स फील करते हैं, जैसे एंगर के अंदर या फिर डिप्रेशन के अंदर या जेलेसी के अंदर लोगों के अलग अलग तरह के फिजिकल सिम्टम्स और साइकोलॉजिकल सिम्टम्स आते हैं। जैसे आ, कुछ लोगों के अंदर जैसे बहुत ज़्यादा हेडेक होने लग जाता है जब भी उनको गुस्सा आता है या जब भी वो चिड़चिड़ापन सा फील करते हैं, गैस्ट्रिक एबनॉर्मेलिटी हो जाती है, ब्रीदिंग के अंदर प्रॉब्लम्स होने लग जाती है, शरीर है वो हैवी हैवी सा फील होने लग जाता है, बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स के अंदर पेन होने लग जाता है, आ, सांस लेने के अंदर दिक्कत होने लग जाती है, कोई भी काम करते हैं उस काम के अंदर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते, उनका ध्यान नहीं लग पाता, आ, लोगों से मिलना जुलना उनको अच्छा नहीं लग पाता। तो ये बहुत सारे फिजिकल सिम्टम्स और साइकोलॉजिकल सिम्टम्स हैं जो उस फीलिंग के साथ एसोसिएटेड होते हैं, वो भी उनको फील होते हैं। तो दोस्तों ये जो ए बी सी ये तो हमें समझ में आ गया। दरअसल दोस्तों सीबीटी के अंदर क्या किया जाता है कि सीबीटी के अंदर एक व्यक्ति को पर्टिकुलर किसी सिचुएशन से रिलेटेड जो थॉट्स है, उसका जो बिलीफ सिस्टम है, उसको सोचने के लिए प्रेरित किया जाता है कि किसी भी सिचुएशन के अंदर उसके अंदर किस तरह का थॉट आता है, किस तरह के बिलीफ सिस्टम जुड़ा हुआ है उस पर्टिकुलर सिचुएशन के साथ में। और साथ ही उसको इस बात के लिए भी प्रेरित किया जाता है कि उस सिचुएशन से जुड़ा हुआ उसका जो बिलीफ है, उसका जो विश्वास है, उसका जो थॉट है, क्या ये थॉट सही है, क्या ये थॉट रियल है, अगर ये सही है, अगर ये रियल है तो इसका प्रूफ क्या है, अगर ये सही नहीं है तो इस परिस्थिति में इस थॉट की जगह दूसरा कौन सा पॉजिटिव थॉट आना चाहिए। तो दोस्तों इस प्रक्रिया के माध्यम से जो डिसफंक्शनल जो बिलीफ होता है, डिसफंक्शनल जो थॉट होता है, उसको हटा के एक मोर रियलिस्टिक और एडेप्टिव थॉट ऐड कर दिया जाता है उसके कॉग्निशन के अंदर। तो इस ऐड करने वाले डिसफंक्शनल थॉट को हटाकर एक रियलिस्टिक थॉट ऐड करने और जो मोर एडेप्टिव थॉट ऐड करने का जो ये प्रोसेस है, इसको डिस्प्यूट बोलते हैं, जिसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं। जो सीबीटी का जो फॉर्म होता है उसके अंदर जो डी है उसका मतलब होता है डिस्प्यूट। डिस्प्यूट का मतलब जो डिसफंक्शनल थॉट है उसको तो हटाना है और जो मोर रियलिस्टिक और जो एडेप्टिव थॉट है उसको ऐड करना है। ये सब क्या होता है मैं आपको एक एग्जाम्पल से पूरा अच्छे से क्लियर करूंगा, बहुत अच्छे से समझाऊंगा आपको। इसके लास्ट में एक अंतिम में मैं आपको पूरा एग्जाम्पल लेके अच्छे से समझाऊंगा। और उसके बाद क्या होता है कि जो ई वाला पॉइंट है दोस्तों, जो डिस्प्यूट जो प्रोसेस हुआ है, डिस्प्यूट प्रोसेस से एक मोर एडेप्टिव और रियलिस्टिक जो थॉट ऐड हुआ है, उस थॉट की वजह से जो इमोशनल अपलिफ्टमेंट होता है व्यक्ति का, उसको इफेक्ट बोलते हैं। जो भी इमोशंस के अंदर चाहे उसको अच्छा फील हो रहा है या बेहतर महसूस हो रहा है, ये है इफेक्ट। तो दोस्तों यहां पर पूरा कॉलम प्रिपेयर होता है सीबीटी फॉर्म का। ए एक्टिवेटिंग इवेंट, बी का मतलब जो बिलीफ सिस्टम है उसका, सी का मतलब जो कॉन्सिक्वेंसेज आ रहे हैं, डी का मतलब डिस्प्यूट और ई का मतलब इफेक्ट। तो दोस्तों व्यक्ति को ये फॉर्म दे दिया जाता है। ये फॉर्म कुछ इस तरह से शो होता है, मैंने स्क्रीन पे आपको ये फॉर्म भी बताया है, आप देख सकते हैं कि ये फॉर्म किस तरह से होता है। दोस्तों व्यक्ति को ये फॉर्म दे दिया जाता है और उसको अलग अलग सिचुएशंस के अंदर ये बोला जाता है कि अलग अलग परिस्थितियों को दिमाग में लाकर ये सोचा जाए कि उसमें किस तरह के थॉट्स पैदा हो रहे हैं, उनको वहां किस तरह के इमोशंस आए थे, फिर उन्होंने वहां पे वो जो थॉट आ रहा था क्या वो थॉट रियलिस्टिक था क्या, उसकी जगह कौन सा थॉट आ सकता था और फिर उसका इफेक्ट क्या था। तो दोस्तों आप भी अपने घर पर इस फॉर्म को इस तरह से फिलअप कर सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप भी एक पेज लेकर उस पर अलग अलग कॉलम्स बना सकते हैं जिसमें ए, बी, सी, डी और ई, जिसमें आप अलग अलग जो दिन पूरे दिन के अंदर आपको अलग अलग तरह की जो फीलिंग्स आती है, आप डिप्रेस्ड फील कर रहे हो या आपको गुस्सा आ रहा है या फिर आप जेलेसी फील कर रहे हो या फिर आप शर्मिंदगी महसूस कर रहे हो, आप चिड़चिड़ापन फील कर रहे हो, आपको किसी भी तरह की फीलिंग्स आ रही है, उस फीलिंग को लिखें। उस फीलिंग्स से आने से पहले जो थॉट आ रहा था उस थॉट को लिखें और वो थॉट किस सिचुएशन में आया था उस सिचुएशन को भी लिखें। और ये जो सिचुएशन के अंदर जो ये थॉट आया था, क्या ये रियलिस्टिक थॉट था, क्या यहाँ पे ये थॉट आना ही था, ये रियल थॉट था, या इसकी जगह कोई और पॉसिबल पॉजिटिव थॉट लाया जा सकता है, वो डिस्प्यूट में ऐड करें, फिर उसका इफेक्ट लिखें। अगर वो रियलिस्टिक थॉट या मोर एडेप्टिव थॉट अगर आप उसकी जगह होता तो आपको कैसा फील होता। तो दोस्तों आप इस चीज़ की पूरे दिन बहुत अच्छे से Practice कर सकते हो, ये होमवर्क मिलता है सी बी टी के दरमियान। तो दोस्तों मैं इस पूरे प्रोसेस को एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूं, समझना इस चीज को बहुत बढ़िया तरीके से, फिर आप घर पे इसकी Practice करना। इसकी Practice से ही आप डिसफंक्शनल बिलीफ को तोड़ सकते हो और उसकी जगह मोर रियलिस्टिक जो पॉजिटिव जो बिलीफ है उसको अपने थॉट प्रोसेस के अंदर, अपने कॉग्निशन के अंदर ऐड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, जो एग्जाम्पल अपन ने लिया था उसी एग्जाम्पल को उठाते हैं कि सिचुएशन यहां पर यह है कि आपका जो निजी व्यक्ति है, आपका जो क्लोज रिलेटिव है, वो आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा। तो इसकी वजह से मान लो थॉट दिमाग में ये आ रहे हैं कि उसने आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया आ, क्योंकि वो आपको जानबूझकर जलील करना चाहता है या फिर आ, वो आपको नीचा दिखाना चाहता है, इसके कारण उसने ये आ, आपके साथ व्यवहार किया। अब जब हमारे दिमाग में इस तरह के थॉट्स आते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा एंगर फील हो रहा है और इस एंगर की वजह से आपको बहुत ज़्यादा जो गुस्सा आ रहा है, इस एंगर की वजह से जो काउंटर फीलिंग आपके अंदर आ रही है वो प्रतिशोध की आ रही है कि उसने मुझे नीचा दिखाया तो मैं भी उसको नीचा दिखाऊंगा, रिवेंज की फीलिंग आ रही है। तो जो रिवेंज वाली या प्रतिशोध वाली जो फीलिंग है, उस फीलिंग की वजह से भी थॉट प्रोसेस स्टिमुलेट होता है हमारा। अब हमारे दिमाग में कुछ इस तरह से थॉट आने लग जाते हैं कि उसने मेरे साथ ये किया है, अगली बार जब वो मिलेगा तो मैं भी उसकी इंसल्ट करूंगा, या फिर मैं उससे बात नहीं करूंगा, या फिर मैं उसे इग्नोर करूंगा, या फिर मैं कुछ ऐसी बात उसे बोलूंगा, ऐसा ताना उसको दूंगा जिसकी वजह से उसको जलील होना पड़े या उसको नीचा देखना पड़े, या पूरी पब्लिक के सामने मैं उसकी इंसल्ट करूंगा, उसने मेरे साथ कैसे कर दिया। तो इस तरह से दिमाग के अंदर एक थॉट के बाद दूसरा थॉट, तीसरा थॉट, चौथा थॉट थॉट चलने स्टार्ट हो जाते हैं, जिसके कारण हम ओवर थिंकिंग का शिकार हो जाते हैं। और जैसे ही ओवर थिंकिंग का शिकार हो गए, हमारा एंगेजमेंट हमारे ही थॉट के साथ हो गया, तो अब सराउंडिंग के ऊपर हम अपना ध्यान नहीं दे पाते, बहुत ज़्यादा लोनली सा फील करने लग जाते हैं, आसपास की सिचुएशन के साथ इमोशनली अटैच नहीं हो पाते, हम खुद ही थॉट्स के साथ उलझ जाते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया A situation events, B belief जो थॉट पैदा हुआ था कि वो मुझे नीचा दिखाना चाह रहा है, और सी जो कॉन्सिक्वेंसेस, कॉन्सिक्वेंसेस में ये आ रहा है कि बहुत ज़्यादा एंगर फील हो रहा है और रिवेंज वाली फीलिंग आ रही है, जिसकी वजह से भी रिवर्स में थॉट्स स्टार्ट होते हैं। अब आते हैं डी डिस्प्यूट। तो यहाँ पे अपने आप से ही प्रश्न पूछे जाएं, जैसे कि थेरेपिस्ट इसमें प्रश्न पूछता है कि इस बात का क्या प्रमाण है कि जो सामने वाला व्यक्ति है वो आपको जलील करना ही चाहता है या आपको नीचा दिखाना चाहता है, उसने जो खराब व्यवहार किया उसका यही मतलब है कि वो आपको नीचा दिखाना चाह रहा है। क्या उसने आपको ऐसा कहा या फिर पास्ट में आपने कभी उसको ऐसे नीचे दिखाया, इस तरह का व्यवहार करके आपने उसको जलील किया?
क्या इस व्यवहार के पीछे हमेशा यही कारण है? कोई अगर आपसे खराब व्यवहार कर रहा है तो क्या उसका हमेशा यही कारण है, इस व्यवहार के पीछे हमेशा इसका यही मतलब है कि व्यक्ति आपको नीचा दिखाना चाह रहा है, या इस प्रकार के व्यवहार के और भी पॉसिबल कारण हो सकते हैं? तो दोस्तों यहां पे देखिए दो चीजें हुई है कि क्या इसके पीछे हमेशा यही कारण है। ये तो है कन्वर्जेंट थिंकिंग, जो नेगेटिव थिंकिंग है इसको डाइवर्जेंट में कन्वर्ट किया जाता है। यहां पर तो ये मोनोफैक्टोरियल थी, यहाँ पर सिर्फ एक ही कारण को लिया जा रहा था, जो व्यक्ति वो एक ही कारण सोच रहा था कि उसका जो ये खराब व्यवहार है उसके पीछे का एक ही कारण है कि वो मुझे नीचा दिखाना चाहता है या मुझे जलील करना चाहता है। यहां से इसको शिफ्ट किया जाता है मल्टीफैक्टोरियल साइड में कि इस व्यवहार के पीछे और भी तो कोई कारण हो सकता है। क्या ये व्यवहार, अगर व्यक्ति कोई परेशान है अपनी खुद की पर्सनल प्रॉब्लम को लेके, तब भी इस तरह का व्यवहार हो सकता है क्या? हाँ, इस तरह का व्यवहार हो सकता है। अगर कोई व्यक्ति अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स को लेके परेशान है या किसी और मैटर को लेके परेशान है, तब भी वो लोगों के साथ खराब व्यवहार कर सकता है। जैसे ही ये मोर रियलिस्टिक और एडेप्टिव थॉट दिमाग में आता है, इससे शिफ्ट किया जाता है, तो जो फीलिंग आ रही है, अब पहले जहां उसके लिए एंगर की फीलिंग्स आ रही थी, अब वहीं सहानुभूति वाली फीलिंग्स आने लग जाती है, उसके प्रति केयर की फीलिंग आने लग जाती है कि अरे यार शायद हो सकता है वो अपने किसी काम को लेके परेशान है या अपनी किसी पर्सनल प्रॉब्लम को लेके परेशान है, जिसकी वजह से उसने ये व्यवहार किया, ये खराब व्यवहार किया। तो जहां अब पहले जहां एंगर की फीलिंग आ रही थी, प्रतिशोध की फीलिंग आ रही थी, अब वहीं सहानुभूति वाली फीलिंग्स आने लग जाती है। जहां अब थॉट जो आ रहे हैं वो केयर के थॉट आने लग जाते हैं कि यार वो किस प्रॉब्लम को लेके परेशान होगा, आ, मुझे उसकी हेल्प करनी चाहिए, मुझे उसके फैमिली वालों से पूछना चाहिए कि कहीं वो किसी चीज़ को लेके परेशान तो नहीं है, अगर परेशान है तो मैं उसकी हेल्प करूंगा, मैं उसकी परेशानी को दूर करूंगा, क्योंकि पास्ट में भी उसने मेरी हेल्प की थी तो मुझे भी as a friend, as a relative मुझे उसकी हेल्प करनी चाहिए। तो दोस्तों ये एक पूरा सेट है जिसमें ए, बी, सी, डी और ई। ए मैंने एक्टिवेटिंग इवेंट के बारे में आपको बताया, बी जो उसका बिलीफ था नीचा दिखाने का या जलील करने का, उसके दिमाग में जो थॉट आया, सी जो उसके कॉन्सिक्वेंसेस, उसको जो एंगर फील हुआ, जो रिवेंज फील हुआ, डी डिस्प्यूट किया गया इस थॉट को कि वो जो नीचा दिखाने वाला थॉट है वो डिस्फंक्शनल थॉट है, इस थॉट की जगह एक मोर रियलिस्टिक थॉट ऐड किया गया कि वो जो खराब व्यवहार है वो इसलिए किया क्यों क्योंकि वो किसी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम को लेकर परेशान है। तो यहाँ पे ये डिस्प्यूट वाला कॉलम आ गया, डी वाला। और उसके बाद जो इफेक्ट, इफेक्ट पहले जहां उसकी फीलिंग ये थी कि वो बहुत ज्यादा एंगर फील कर रहा था, रिवेंज वाली फीलिंग आ रही थी, अब यहीं पर जो उसकी फीलिंग आ रही है वो सहानुभूति वाली फीलिंग्स आ रही है। जहां अब वो हेल्प करना चाहता है, जहां पहले वो बदला लेना चाह रहा था, अब वो उसकी हेल्प करना चाहता है। तो दोस्तों ए, बी, सी, डी और ई, आप भी अपने घर पर इस तरह का सेट तैयार करके अलग अलग सिचुएशंस के अंदर आपको जो भी फीलिंग्स आ रही है आप इन कॉलम्स के अंदर उनको भर के आप अपने थॉट्स को करेक्ट कर सकते हो, आप अपने कॉग्निशंस को बदल सकते हो, अपने बिलीफ सिस्टम को बदल सकते हो। पूरे दिन दोस्तों हमारे आसपास बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, सुबह से लेके शाम तक इतने सारे इवेंट्स होते हैं, उन इवेंट्स से रिलेटेड वो इवेंट जितने भी इवेंट्स हैं उनमें से कुछ पॉजिटिव होते हैं, कुछ नेगेटिव होते हैं। पॉजिटिव वैसे ही हमें अच्छा फील करवाते हैं, तो हम चाहते हैं कि नेगेटिव जो इवेंट्स हो रहे हैं उनके अंदर हमें अच्छा फील हो। तो जो जितने भी नेगेटिव इवेंट्स हो रहे हैं उन सारे नेगेटिव इवेंट्स को लिखें। उन इवेंट्स के कारण जो आपके दिमाग में जो थॉट्स आ रहे हैं कि कौन किस तरह का आपके दिमाग में थॉट आ रहा है, जो डिसफंक्शनल थॉट है उस थॉट को लिखें। तीसरा, फिर उस थॉट के साथ आपको क्या फील हो रहा है, आपको आप डिप्रेस्ड फील कर रहे हो, आपको ओवर थिंकिंग हो रही है, या फिर आप जेलेसी फील कर रहे हो, आपको गुस्सा आ रहा है, आपको चिड़चिड़ापन सा हो रहा है, आपको अकेलापन फील हो रहा है, उस फीलिंग को लिखें और उसके बाद डिस्प्यूट करें। आप अपने आप की रियलिटी टेस्टिंग करें, जो थॉट दिमाग में आ रहा है क्या ये थॉट रियल है, अगर ये थॉट रियल नहीं है तो मुझे यहाँ पर कौन सा डाइवर्जेंट थिंकिंग लानी चाहिए, मुझे और कौन कौन से फैक्टर्स को इंक्लूड करना चाहिए, कौन सा रियलिस्टिक थॉट यहाँ पर हो सकता है पॉजिटिव वे के अंदर, फिर उसका इफेक्ट भी नोट करें। दोस्तों, आप डे टू डे लाइफ में जैसे जैसे Practice करते जाएंगे धीरे धीरे क्या होगा कि परिस्थितियां जो आपके पास हो रही है, आपके आसपास जितनी भी सिचुएशंस हो रही है, ये पूरा लर्निंग का मामला है। दोस्तों, आप जितना अच्छा लर्न करेंगे उतना ही सिचुएशंस के साथ में जो रियलिस्टिक थॉट्स है वो ऐड होते जाएंगे। जैसे जैसे रियलिस्टिक थॉट ऐड होते जाएंगे, आपके आसपास जितनी भी सिचुएशंस हो रही है उनमें आपके दिमाग में फिर हमेशा रियलिस्टिक थॉट्स ही आएंगे। जब रियलिस्टिक थॉट्स आएंगे तो अच्छी फीलिंग्स आएगी, अच्छी फीलिंग्स आएगी तो आप हमेशा फ्री रहेंगे। ना तो आपको पास्ट परेशान करेगा, ना आपको फ्यूचर परेशान करेगा, और आप हमेशा खुश महसूस करोगे, हैप्पी फील करोगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों, खाली पसंद से काम नहीं चलेगा, आप इसकी Practice कीजिए। अगर आप इसकी घर पे बहुत अच्छे से Practice करेंगे तो आपको इसका बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा, आपको फायदा मिलेगा। एक आप पूरा चार्ट तैयार करें, एक शीट तैयार करें, उसके अंदर इन पॉइंट्स को लिखें और पूरे दिन अपने जो दिन के अंदर जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं उन सारे इवेंट्स को बहुत अच्छी तरह से एनालिसिस करें। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हो, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, अपनी क्वायरी लिख सकते हो, और आप सीबीटी से रिलेटेड और कुछ जानना चाहते हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। मैं नेक्स्ट इसका पार्ट थर्ड भी लेके आऊँगा और नए एग्जाम्पल्स के साथ में कि जो हमारी डिसफंक्शनल जो थिंकिंग है वो क्या होती है, उस डिसफंक्शनल थिंकिंग को कैसे पहचाने और क्या एग्जाम्पल्स इसके हो सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।